तो प्यारे साथियों, हम लोग जो है Railway Engineering पढ़ रहे थे, तो Railway Engineering में अपना जो लेक्चर्स है वो लगभग कंप्लीट हो चुका है। आपको अगर लगता है कि कोई पॉइंट छूट गया है जो सिलेबस में आपके दिए गए हैं बट मैंने नहीं बताया है, तो आप हमें ज़रूर अपडेट कीजिएगा। जो डिस्कशन चैट बॉक्स है आपका, उसमें आप अपना मैसेज हमें ज़रूर कीजिएगा। और यहाँ पे आज हम लोग स्टार्ट करेंगे 2022 का जो एकेयू का पेपर है, वो हम लोग यहाँ पे सॉल्यूशंस करने वाले हैं। तो पहला क्वेश्चन है आपका एमसीक्यू का कि in India first train was run between, जो पहला ट्रेन था इंडिया में वो कहाँ से कहाँ तक रन हुआ था? तो बॉम्बे से थाने, है ना, बॉम्बे से थाने के बीच में जो है रन किया था, जो कि 32 किलोमीटर दूरी तय किया था। उसके बाद है आपका अगला क्वेश्चन कि broad gauge is wide, broad gauge कितना वाइड है? तो देखो भाई, ब्रॉड गेज के बारे में अगर बात किया जाए तो 1.676 मीटर होता है, ठीक है। अगर इसको हम लोग सेंटीमीटर में मान कर चलें तो सिक्स से, अ, one six seven point six centimetre, और अगर इसी को एम एम में लेकर चलेंगे तो सोलह सौ छिहत्तर एम एम जो है हमारा ये हो जाएगा। ओके, तो उसके अनुसार हमारा सही कौन सा हो जाएगा? तो ऑप्शन नंबर डी, चौथा सही हो जाएगा। अगला है nowadays rail section on Indian railway is, Indian railway में जो रेल सेक्शन यूज किए जाते हैं आजकल वो फ्लैट फुटेड रेल जो है यूज किए जाते हैं। अगला क्वेश्चन है बिटवीन टू स्लीपर, दो स्लीपर के बीच में एक ये स्लीपर हो गया, ये ये स्लीपर हो गया, ये आपका जो है रेल है और यहाँ पे ये रेल है, तो दो स्लीपर के बीच का जो डिस्टेंस होना चाहिए वो कितना होना चाहिए? तो दो स्लीपर के बीच का डिस्टेंस 30 सेंटीमीटर से 35 सेंटीमीटर आपका जो है होता है, यानी 300 एम एम से 350 एम एम जो है आपका होता है। अगला क्वेश्चन है nowadays the size of blast used in Indian railway for steel sleeper, steel sleeper के लिए इंडियन रेलवे में साइज ऑफ ब्लास्ट कितना यूज करेंगे? तो जो साइज ऑफ ब्लास्ट होगा स्टील स्लीपर के लिए वो होगा 4.5 सेंटीमीटर। कितना? 4.5 सेंटीमीटर होगा। जो साइज ऑफ, अ, स्टोन होता है या ब्लास्ट होता है वो यूज किए जाते हैं वुडन स्लीपर में आपका 5 सेंटीमीटर, मेटल स्लीपर में जो है आपका होता है 4 सेंटीमीटर, और ट-, अ, for turn out and cross over और पॉइंट एंड क्रॉसिंग के लिए 2.5 सेंटीमीटर होता है। तो ये चीज़ जो है आपको ध्यान रखना है। ओके, अगला क्वेश्चन है to connect one pair of fish plate the number of bolt use to, है ना, तो नंबर ऑफ बोल्ट को इतना यूज करेंगे अगर one pair of fish plate को ऐड करना है तो। देखो ये आपका रेल सेक्शन है और यहाँ पे ये आपका जो है रेल सेक्शन है। अब इसको जो है ऐसे कनेक्ट किया जाता है, तो दो छेद इधर होता है और दो छेद इधर होता है, यानी मिनिमम चार वोल्ट जो है हम लोग प्रोवाइड करते हैं, और अगर बड़ा फीस प्लेट हम लोग ऐड करें तो ज़्यादा भी करते हैं, लेकिन मिनिमम चार जो है हम लोग ऐड करते हैं, तो चार आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, on Indian railway maximum cant deficiency allowed on broad gauge is, है ना, ब्रॉड गेज पे मैक्सिमम जो कैंट डिफिशियंसी है, यहाँ पे कैन लिखा गया है, कैंट यहाँ पे कर लीजिएगा, कैंट डिफिशियंसी वो कितना होता है तो पचहत्तर एम एम होता है। कितना होता है, पचहत्तर एम एम। देखो यहाँ पे अगर बात किया जाए तो स्पीड अगर 100 किलोमीटर पर आवर से कम है तो कैंट डिफिशियंसी ब्रॉड गेज के लिए 7.6 centimetre and speed greater than 100 kilometre per hour है तो 10 सेंटीमीटर। अगर speed less than 100 kilometre per hour है तो मीटर गेज अगर ट्रैक बनाया गया है तो 5.1 सेंटीमीटर और नैरो गेज के लिए 3.8 सेंटीमीटर जो है हम लोग लेकर चलते हैं। Maximum gradient of broad gauge in station yard, station yard में मैक्सिमम, अ, कितना लेकर चलेंगे तो one in four hundred, one in four hundred maximum gradient जो हम लोग लेकर चलेंगे। The thin edge of tongue rail is called, जो थिन एज होता है टंग रेल का उसको टोई कहा जाता है ना, टो या टोई कहा जाता है। देखो यहाँ पे अगर आप इंग्लिश के प्रोनाउंसिएशन के अनुसार चलोगे तो टो कहा जाता है, क्योंकि ई जो है लास्ट में क्या हो जाता है, साइलेंट हो जाता है। लेकिन हम लोग भाई इंडियन हैं और बिहारी हैं तो हम लोग जो है ये अपनी भाषा को जो है समझते हैं और इसको हम लोग क्या बोलते हैं, टोई। तो कोई अ-, अगर आपको टो बोल रहा है तो भी आप समझ जाएंगे, टोई अगर बोल रहे हैं तो भी आप समझ सकते हैं, कोई जरूर दिक्कत नहीं है, है ना। हम लोग भारतीय हैं तो भारतीय हैं तो हम लोग का जो इंग्लिश और ब्रिटिश का जो प्रोनाउंसिएशन है उन दोनों का कॉम्बिनेशन हम लोग यूज़ करते हैं। कई सारे लोग हो सकता है कि मेरी इस बातों को लेकर comment करें कि नहीं, या मैसेज करें कि आप गलत बता रहे हैं, गलत प्रोनाउंसिएशन कर रहे हैं, तो भाई गलत नहीं है, टोई भी आप पढ़ सकते हो, टो भी पढ़ सकते हो, जो आपको अच्छा लगे। ओके, अगला है under the charge of ganger the track length is, है ना, एक गैंग जो कि ट्रैक को क्या करता है, करेक्ट करता है, करेक्शन करता है, तो उसको कि, कितना चार्ज दिया जाता है ट्रैक लेंथ का, तो ट्रैक लेंथ का चार्ज रहता है पाँच से छः किलोमीटर। कितना, पाँच से छः किलोमीटर रहता है। अगला एक क्वेश्चन है जो कि सेकंड नंबर क्वेश्चन आपका आ जाता है, बताना है कि ट्रैक कैपेसिटी क्या होता है और कौन-कौन से मेजर्स इंपॉर्टेंट है, है ना, मतलब, गणना करने का, ताकि जो इंक्रीज है आपका लाइन कैपेसिटी उसको मतलब मेजर कर सकते हैं, कैलकुलेट कर सकते हैं। तो ट्रैक कैपेसिटी क्या होता है, ये नंबर ऑफ ट्रेन को बताता है कि किसी एक रेल सेक्शन पे एक पार्टिकुलर टाइम पीरियड में कितना जो है ट्रेन जो है आपका है, तो उसी को जो है ट्रेन ट्रैक कैपेसिटी कहते हैं। ये मेजर किए जाते हैं ट्रैक के एबिलिटी के बेसिस पे, और ये हैंडल करता है आपका volume of train traffic efficiently और सेफली, है ना, इफ़िशियंटली और सेफली जो है आपका प्रोवाइड करता है। कई सारे फैक्टर ऑफ फैक्टर्स हैं जो कि ट्रैक कैपेसिटी को क्या करता है, अफेक्ट करता है। पहला है आपका ट्रैक लेआउट, है ना, ट्रैक का लेआउट किस तरीके से किया गया है उसके बेसिस पे, सिग्नल एंड कंट्रोल सिस्टम के बेसिस पे, ट्रैक का मेंटेनेंस और ट्रैक का कंडीशन क्या है, ट्रेन का क्या कैरेक्टरिस्टिक्स है, जैसे लेंथ कितना है, वेट कितना है, उसका स्पीड क्या है, उसके बेसिस पे ऑप किस तरीके से ऑपरेट किया जा रहा है ट्रेन को, क्या शेड्यूलिंग है ट्रेन का, इन सभी पॉइंट्स के बेसिस पे जो ट्रैक कैपेसिटी है वो मेजर किए जाते हैं। कई सारे इंपॉर्टेंट मेजर्स हैं जो कि इंक्रीज़ करता है ट्रैक लाइन के कैपेसिटी को। पहला है मॉडर्न इंफ्रास्ट्रक्चर्स। देखो अगर हम अपने ट्रैक रेलवे ट्रैक को क्या करेंगे, अपग्रेड करेंगे, जो भी ट्रैक पे सिग्नलिंग सिस्टम है, स्विचेस है या ब्रिजेस है, उन सभी को,
ताकि हमारा जो ट्रेन का ऑपरेशन है वो स्मूथली हो सके और सेफ़ हो सके और कम से कम जो है हमें रिपेयर की ज़रूरत पड़े या मेंटेनेंस की ज़रूरत पड़े। इसीलिए जो है मॉडर्न जो भी इंफ्रास्ट्रक्चर्स हैं उसको जो है हम लोग डेवलप करने की कोशिश करते हैं और हमेशा करते ही हैं। उसके बाद दूसरा है आपका adding track segment and parallel lines. हमेशा जो है ट्रैक सेगमेंट जो है एडिशनल ट्रैक सेगमेंट जो हम लोग बनाते हैं और या पैरेलल लाइंस बनाते हैं ताकि ट्रेन का जो है जो ऑपरेशंस है वो फीजिबल हो और जो कंजेशंस हैं या जो कैपेसिटी है वो कैपेसिटी को इंक्रीज़ किया जा सके और कंजेशन को रिड्यूस करने के लिए जो है पैरेलल लाइंस या जो है एडिशनल ट्रैक सेगमेंट जो है हम लोग डेवलप करते हैं। इसके अलावा लेंथन लेंथनिंग प्लेटफॉर्म, हम लोग कोशिश करते हैं कि जो लेंथ होता है प्लेटफॉर्म का वो लॉन्गर ट्रेन को एकोमोडेट कर सके ताकि higher passenger capacity per train के साथ जो है अलाउ किया जाए और कम टाइम में जो है मतलब एक बार में ही सारे पैसेंजर चले जाएं अगर लंबे ट्रेन रहेंगे तब। उसके बाद आपका इम्प्लीमेंटिंग टाइम टेबल ऑप्टिमाइजेशन, हमेशा एक एडवांस एल्गोरिथम के साथ और एक प्रॉपर शेड्यूलिंग टेक्निक के साथ जो है ट्रेन का जो है टाइम टेबल निर्धारित करेंगे और उस टाइम टेबल के अनुसार हम लोग जो है ट्रेन को ऑपरेट करेंगे किसी भी स्टेशन से। डिपेंडिंग ऑन डिमांड पैटर्न, कैसा डिमांड पैटर्न है, ट्रेन का स्पीड क्या होना चाहिए, है ना, स्टेशन डबल टाइम्स क्या है, तो ये मैक्सिमाइज करता है लाइन कैपेसिटी का जो यूटिलाइजेशंस है वो बेटर तरीके से आपका होता है।
उसके बाद है employing high speed rail technology. Introduce high speed rail technologies on suitable routes to increase overall line capacity. जो ओवरऑल लाइन कैपेसिटी है उसका अगर हाई स्पीड रेल टेक्नोलॉजी का यूज किए हैं, इंट्रोड्यूस किए हैं, तो ओवरऑल जो लाइन का कैपेसिटी है वो इंक्रीज़ हमारा होगा अगर सुटेबल रूट अगर हम लोग बना पाते हैं तब। साथ ही साथ जो ट्रैवल टाइम है वो भी हमारा रिड्यूस होगा। अभी अगर रिसेंटली अगर बात किया जाए बिहार के पटना से झारखंड के रांची तक जो है आपका ट्रेन जो है रन करेगा, जो कि छः घंटे में जो सफ़र है वो तय करेगा, है ना। और ट्रायल भी हो गया है। और यह आपका जो है 27 जून 2023 से आपका जो है रन करना स्टार्ट कर देगा। ये जो है अकॉर्डिंग टू जो न्यूज़ न्यूज़ पेपर वगैरह में जो अपडेट आए थे उसके अनुसार मैं बता रहा हूँ। तो ये हाई स्पीड रेल के लिए जो अपना गया पटना, आ, उसके बाद डिहरी, फिर उधर बारका काना होते हुए वैसे जो है आपका रांची जा रहा है, तो वो ये जो लाइन अपना है इसको चेंज किया गया। अगर रिसेंटली आप अगर देखे होंगे तो recently two to three months ago to June, June से दो तीन महीना पहले ट्रैक को पूरे चेंज किए गए, स्लीपर नए लगाए गए, ब्लास्ट नए लगाए गए, तो ये सारी चीज़ें चेंजेस किए गए। क्यों? ताकि ट्रैवल टाइम कम लगे, हाई स्पीड हो और ओवरऑल जो लाइन का कैपेसिटी है वो इंक्रीज़ किया जा सके। अगला है enhancing maintenance strategy. Proper proactive maintenance strategy अपनाएंगे ताकि मिनिमाइज हो सके जो भी डिसरप्शंस काउज हो रहे हैं शेड्यूल्ड में, है ना। मेंटेनेंस के कारण से कई बार क्या होता है कि आपका आ, जो ट्रैफिक फ्लो होता है वो कहीं ना कहीं अफेक्टेड होता है, तो वो अफेक्टेड ना हो, ऑन the schedule जो है हम आपका ट्रेन को रन करवाया जा जाए, उसके लिए एक प्रॉपर मेंटेनेंस का स्ट्रेटजी हमें अपनाना होगा और उसे इम्प्लीमेंट करना होगा ताकि हमारा जो पोटेंशियल है कि इतना लोगों को इतना बजे जो है आपको लेकर जाना है, मतलब शेड्यूलिंग ना गड़बड़ाए और ट्रैक की जो कैपेसिटी है वो गड़बड़ ना हो उसके लिए। उसके बाद आता है ऑप्टिमाइजिंग इंटरचेंज पॉइंट। ऑब्वियसली हर हर पॉइंट पे, मतलब हर स्टेशन पे इंटरचेंजिंग पॉइंट होना चाहिए ताकि अगर कोई हाई स्पीड ट्रेन है और आगे पैसेंजर ट्रेन है तो पहले हाई स्पीड ट्रेन जो है ओवर क्रॉस कर जाए और उसके बाद पैसेंजर ट्रेन अपना जो उसका टाइम है उस टाइम पे अपना जो है आगे की ओर प्रोसीड करते रहे, मतलब मिनिमम ट्रांसफ़र टाइम और स्मूथ पैसेंजर फ्लो आपका हो। उसके बाद क्वेश्चन नंबर थ्री है। क्वेश्चन नंबर थ्री में बोला गया है कि वेरियस टाइप्स ऑफ स्ट्रेसेस क्या होता है इंड्यूस्ड इन रेलवे ट्रैक। तो ये लेक्चर नंबर थर्टी थ्री में पूरा का पूरा जो है स्ट्रेसेस इन रेलवे ट्रैक के बारे में ही मैंने बताया है, तो इसको मैं नहीं बताने वाला हूँ क्योंकि वो पूरा वीडियो जो है सिर्फ स्ट्रेसेस के बारे में ही है। तो वो वीडियोस में जितना भी मैंने नोट्स में बताए हैं, मतलब आपको बताएं टॉपिक, वो सारी चीज़ें आपका इस क्वेश्चन में लिख देना है।